नमस्कार। क्या बूढ़े लोगों में भी brain surgery की जा सकती है? हाँ, ऐसा सवाल इसलिए उठा क्योंकि आज मेरे पास एक पेशेंट आया जिनकी उम्र लगभग बहत्तर साल थी, जिनके दिमाग में खून के धब्बे बन गए थे। मैंने उनको सर्जरी की एडवाइस की तो वो बहुत घबरा गए, उनके घर वाले घबरा गए। उनको कहा डॉक्टर साहब ये तो बहुत बूढ़े हैं, बहुत कमज़ोर हैं, इनकी आप सर्जरी करेंगे तो ये तो आराम नहीं आएगा या इनकी तबीयत और ख़राब हो जाएगी, पहले आप इनको दवाई दे के थोड़ा सा सुधार लें फिर इनका ऑपरेशन कर लीजिएगा। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि कुछ बीमारियां, देखिए सबसे पहली बात तो ये समझने की बात है कि सारे brain hemorrhage एक तरह से नहीं होते हैं। जो यंग एज में brain hemorrhage होते हैं वो अलग होते हैं, जो बूढ़े लोगों में होते हैं वो अलग होते हैं। बूढ़े में भी कई तरह के brain hemorrhage होते हैं। तो कुछ प्रकार के brain hemorrhage ऐसे होते हैं जिनका प्रोग्नोसिस बहुत अच्छा होता है। सर्जरी करने के बाद सौ में से पचानवे लोग बिल्कुल अच्छे हो जाते हैं, पहले की तरह काम धाम करने लगते हैं, खेतों पे जाने लगते हैं या अपनी दुकान पे बैठने लगते हैं, ऑफिस जाने लगते हैं। ऐसे में अपने डॉक्टर से पूछें कि डॉक्टर साहब इसका प्रोग्नोसिस क्या है। अगर वो कहें कि नहीं स्थिति गंभीर है या बचने की उम्मीद कम है, तब आप सोचें कि कराना है या नहीं कराना है। लेकिन अगर डॉक्टर आपसे कह रहा है कि नहीं उम्मीद बहुत ज़्यादा है या इस तरह की बीमारी में सौ में से नाइन्टी परसेंट ठीक हो जाते हैं, तो नाहक ना घबराएं, थोड़ी हिम्मत करें, क्योंकि कुछ बीमारियां बूढ़े लोगों में ही होती हैं और बूढ़े लोगों में होने की वजह से उनका अगर इलाज ऑपरेशन है तो उससे मत घबराया करें। मैंने बहुत सारे मरीज़ों को देखा है जिनको हम brain surgery एडवाइस करते हैं। बहुत लोग तो हिम्मत करके या उनके जो बेटे हैं वो हिम्मत करके करा लेते हैं और आज खुश हैं, बिल्कुल ठीक हो जाते हैं उनके पिताजी या उनकी माताजी। लेकिन कुछ लोग जो घबरा जाते हैं बिना बात इधर उधर से सुन के कि भाई ये इससे ये हो जाएगा, उससे वो हो जाएगा, उससे उनकी बीमारी और बढ़ जाती है और फिर वो जान चली जाती है। तो मुझे लगता है कि अपने डॉक्टर पे विश्वास करें, एक या दो जगह राय ले लें और अगर दोनों ही डॉक्टर कहते हैं कि नहीं प्रोग्नोसिस अच्छा है तो उसका इलाज ज़रूर कराएं, ऑपरेशन भी कराएं। Thank you.